जितने आस्था चेनल पर कता सुन रहे हो जितने फेस्बूक और यूटूब पर सुन रहे हो और साउधानी से सुनना शिम महापुरान की कता करती है तीन जगहां पर अगर कोई बिमारी ऐसी हो गए कि वो समाप्त नहीं हो रही बड़ी तकलिफ मलब एक वार दवाई अगर च लता डम और ओड़ी में तो शमी के नीचे या फिर आउलेके नीचे इन दोनों में से कोई एक व्रक्ष विश्करी अ और एक हपते अगर आपने आउले में चड़ाया है तो आउले में ही चड़ाना, शमी में चड़ाया है तो शमी में चड़ाना है, ये बदल के मैं चड़ाना, कि आज में समी में चड़ा देती हूं कल आउले में चड़ा दूगे शाम को चार वजे से लेकर साथ वजे के बीच में संकर और पारवती के ब्रमन का समय रहता है मेरे देव दिदेव महादेव और माता पारवती के ब्रमन का समय बगवान संकर पारवती गुमने को निकली ते इसलिए हमारा सनातन धर्म करता है शाम के समय पर माताओं को ज़ाड़ों नहीं लगाना चाहिए, शाम के समय पर माताओं को चूड़ी बिच्छिया नहीं बदना चाहिए, शाम के समय पर माताओं को बाल नहीं बाना चाहिए, शाम के समय पर माताओं को चोगट पर नहीं बेटना चाहिए, उसका कारण क्या है? क्योंकि पारवती जी ने भगवान भोलेनाच जी से कहा ता कि तुम मुझे रोज साम के समय प्रदोस्काल में ब्रह्मन के लिए लेकर जाते हो मेरे लिए आध्या क्या है संकर भगवान में का सुनो पारवती मंदिर के अंदर मंदी रहता है जाने वाला यात्री जब मंदिर में मेरा दक्षन करने आता है तो नंदी के कानों में करकर जाता है कि शिवजी को मेरे याने कराना में नंदी के अंशार उनके घर जाता हूं मेरा काम है उनका कल्यान करना और तेरा काम है उनके घर की नारी को अखंड सुभाग व्यवती का पर बदाल करना यह तब पारवती माता ने कहां अखंड सुभाग व्यवती होने का बर में तो दे दूंगी पर उस समय पर माता है कि श solchenने केभल शेवादव होता है शांकरी कि आधानाना काज में होता है अगर आपके यहां नहीं कर रही है बहुत मेहनत कर रहे हो चयल reproduce है और दोन पर आधाना कि आ रहा हो हम स्बसे कर पर श्री शिवाय नमस्तुम्हम बोलकर शंकर भगवान को याद करकर अपनी कामना करकर बाबा का समर्ण करकर नमस्वाय तरवाजी के पास लगा तो उस सुने का जरूर आएगा उसका पेलकम जरूर होगा और वो कुछ देकर जड़ जड़ जाए